नमस्कार, कॉंग्रेस से नाता तो टूटा, परंतु 50 साल का पीन पीडियों का जो संबन्द था, उसकी टीस आज भी है, और आज जहां गुसा है पार्टी के लिए वहां दर्द भी है, हरुदेपुर में जो कुछ हो रहा है, उसको देखके पार्टी पे तरस भी आ रहा है, आज यहां पे मैं कुछ बातें कॉंग्रेस के शिर्स नेतरितल से सांजी करने के लिए आया हूँ, अपने दिल की बात कहने के लिए आया हूँ, और जो मेरे दिल की बात है, मैं समझता हूँ, यही बात बहुत से लाखों करोडों कॉंग्रेस के कारे करताओं की दिल की बात है, जो शायद उस चिंतन शिवर में रखी ना जा सके, क्योंकि जमावडा वहां बड़े शिर्सनेताओं का है पर कितने शिर्सनेता सिर्फ चियर लीडर का रूप दार्ण करके रह जाएंगे या कितने लोग उन में से सच के उपर पैरा देंगे कड़ भी और सची बात कह पाएंगे ये तो आज और कल का दिन ही बता पाएगा परंतु पचास साल जिस पार्टी में खून पसीना बाया जिसके साथ अच्छे बुरे समय में साथ रहे उसके प्रती मेरा भी जाते जाते एक दैक्तवे बनता है मैं कुछ बातें सांजी करना चाहता हूँ क्योंकि कल मैंने कॉंग्रेस के हमारे मानिया ध्यक्ष सोनिया जी का बाशन सुना बड़ा भावक बाशन था और उनोंने खास तोर पे जो बात कही कि एक्सेप्शनल सिचुएशन नीड एक्सेप्शनल सुलूशन परंतु कल का ज वो मातरे को अपचारिकता एक फॉर्मेलिटी फुल्फिल करने से ज़्यादा कुछ भी नहीं था आज समा जब है पार्टी को बचाने का आज पार्टी का स्तित्व जो है पार्टी इस फेसिंग एक्जिस्टेंशल क्रैसिस और उस समय हम इस तरह से बियेव कर रहे हैं जैस पॉलिटी के उपर डिसकेशन कर रही है मेरा मानना है कि बिलकुल कॉंग्रेस आज एक मेन अपोजिशन पार्टी है और हमारा यह फर्ज भी बनता है कि हम इन विशों के उपर हमारी एक राय हो परंतु से भी ज़्यादा जैसे कहते हैं कि गर को सजाने का तसवर तो है पहले यह तो तैब हो कि घर को बचाएं कैसे पहले यह तो आपसमें बैठके लाता डिस्कंस कर लें मैं अपने आपकी आज भी आतत नहीं जातीं मैं आप निताओं से कॉंग्रेस जन से बात कर रहा हूं कि आप ये तो तहक रहें कि कॉंग्रेस को बचाओ के कैसे क्योंकि अगर बचाने की नियत होती और ये एक मातर अप्चारिकता ना होके चिंता यहां पर ये चिंता का शिवर होना चाहिए था ना कि चिंतन का चिंता त दुर्दशा क्यों हुई चार सो तीन सीटों में से करीबन तीन सो नबे सीट्स के उपर कॉंग्रेस के जो परत्याशी थे उनको मातर दो जार वोट भी नहीं आ पए आप सब समझते हैं कि पंचायत के मेंबर का जो केंडिडेट होता है वो भी दो चार जार वोट ले जाता है एक कांग्रेस का है मेले उत्रपरदेश जो की दिल है इंदुस्तान का वहाँ पे कांग्रेस के निताओं की ये दुर्दशाओ नहीं निताओं की नहीं मैं समझता हूँ ये शिस नितुर्दव की और पार्टी की दुर्दशा है उसके उपर कोई कमेटी भी नी क्या उस पे के बाद चर्चा तो यह होनी चाहिए थी कि पूरा नौर्थ इस्ट ऑल दा सेवन सिस्टर स्टेट्स जो हैं हम सारी आज से खोए बठे हैं क्या कारण हुआ गोवा में दो बड़ी बारी एंटी फिर क्या हुआ क्या कोई बतापाएगा कि उतरा खंड के जो मुख्यमंतरी के पर्तियाशी थे हमारे हरी रावजी उनका एक पाउं पंजाब में था एक पाउं उनका देरादून में था इलेक्शन दिन तक क्या वो सोच लेके आए थे, क्या सोच के साथ हरीश रावज जी को पंजाब का परवारी बना के बेजा गया, क्या उनकी मनशा सिर्फ इतनी थी कि हम तो डूबें से नहीं तुमको भी ले डूबेंगे, खुद तो उनकी जो दुर्दशा हुई और मैं इस में बहुत बड़ा रोल जो है, एक मातर इन विक्ति का है, सारा जाईतिव तो इनके कंदों पर मैं नहीं डालूँगा, हमारी भी कमियां रहीं वहां पर इनका बहुत बड़ा रोल था, यह एक कड़ी थे यहां से लोग उपर बात करने के लिए, और उससे भी जाए जरूर जब उत्राखंड की बात करते हैं तो पंजाब की बात कैसे ना करेंगी, मैं पंजाब की बात के उपर कुछ समय लूँगा, मैं आप से देरे की, अप एक से करता हूं कि यह कृप्या, थोड़ा देरे रखें क्योंकि पंजाब का मुद्दा सिर्फ वहां पे सरकार बनने न ने तक्सीमित नहीं है, बहुत ही एक अधार बूत मुद्दा है, जो पंजाब से जुड़ा हुआ है पंजाब में, जो गटनाएं वापरी हैं और जिस वज़े से वहां पे पार्टी की जो दुर्गत हुई है पंजाब में, उसकी समस्य हैं जो हैं, उनके दूर गामी और प्रदार बूत उसका प्रबाव पड़ेगा, एक बात मैं मानता हूं कि देश जो है, बारत वर्ष जो है, एक सेकुलर देश है, और उस बारत वर्ष के अंदर अगर सबसे कोई सेकुलर प्रांत है, तो मुझे इस बात का गर्व है कि वो पंजाब है, पंजाब ने बार बा पंजाबियों ने कुर्बानी दे के भी आतंकवाद के उनकाड़े दूनों में 25,000 पंजाबियों की कुर्बानीय हुई, परंतु वहां आप से बाईचारे और सेकुलरिजम के उपर आँच भी नहीं आई, परंतु आज एक छोटी सोच का व्यक्ति, छोटी सोच का सो कॉल लीडर, छोटी सोच का एक छोटा नेता, जो बड़े पदों पे हसीन है, उसकी जुबान ने वो करने का प्रयास किया, जो आतंकवाद के काड़े दिनों के अंदर, एक ए फोर सेवन की गोलियां भी नहीं कर पाई, यह तो पंजाबियों को मैं दाद देता हूं, कि उन्हों इसके अंदर, जिसके नतीचे दस मार्च को भी आए हैं, अगर धर्म की बात करें, सिखों ने, जो सिखों की पंथक पार्टी है, काली दल, उसको वोट नहीं डाला, हिंदूों ने बीजेपी को वोट नहीं डाला, और ऐसी बाईचार ने, हमारे दलित भाईयों ने, या मुस्लिम के तौर पे नहीं, उन्होंने पंजाबी के तौर पे वोट डाला, और इस सारे अडंबर को ढाके, उन्होंने एक आस और उमीद को वोट डाला, एक रंगले पंजाब की आस, एक बेतर फ्यूचर, बेतर बहुशे के आस में, उन्होंने वोट डाला, वो आस कि यह तो समय बताएगा प्रंटू पंजाबियों को यह दाद देनी होगी कि उन्होंने यह काड़ी नजर जो हमारे कांग्रेसी नेता जो लगा रहे थे जो हिंदू सिख या दूसरे बाईचारों के अंदर जैर का बीच जिन्होंने बोया मैं तो आज इस माद्यम से खास तोर पे कांग्रेस सद्यक्षा सोनियाँ जी से निवेदन करूँगा मेरी आज जोड के करबद प्रातना है सोनियाँ जी राजनीती सारे देश में कर लीजिए गा परंटू पंजाब को बख्षिये पंजाब ने बहुत काले दिन देखें पंजाब को 33 फीसिदी अमुक कौम है चारीस फीसिदी अलुक अमुक कौम है बाकी बच्चते नौन सिख हैं या किस खाते में डाल रहे हैं तिरप्या करके बख्षिये पंजाब को पंजाब एक है यह जो बात जिनों लोगों ने आपके जो नेता आपकी सलाकारमा नाम भी लूँगा क्योंकि आज वो उन्हीं के चलते हैं सारा बखेडा खेडा हुआ है कि आज मेरे को इस चैनल पर माध्यम से आप से बात करने की जुरूरत पढ़ रही है अंबीका सोनी जी के एक जबान ने मैं समझता हूं ना सिर्फ कॉंग्रेस को तो कॉंग्रेस का था बंटा प्रंटो नोने पंजाब के माध़े पर कलंक लगाया है सिख्धि के माध़े पर कलंक लगाया उन्हों ने हिंदूоки को बदेनाम किया हिंदू आप के साथ मंच पर बरَّबर बैठी है तो उनसे निमेदन करें के उटके वो बताएं कि पंजाब वट इस सिखिखिजम है क्या चिसको उन्होंने इतना बड़ा दोश लगा दिया उनका ये बियान कि पंजाब के अंदर अगर हिंदू मुख्यमंतरी बनता है तो पंजाब में आग लग जाएगी इसका माइना ये हुआ कि जो सारे सिख हैं सारे पंजाबी बाईचारा है वो हिंदू के खिलाफ दंगे लेके गूम रहा है हिंदू सिख भाईचारे के अंदर दराट डालने की ये जो कोशिच खुदा आपकी सलाकारा अंभिका सुनी जीर उनके जो कुछ चंद चेले जो हैं जो पंजाब के अंदर बैठे थे जिसमें ये फैसला हो रहा था चार पांच जो यहां थे और वो चार पांच मोसली आज वहां आए हुएं आपके पास वक्ता के तौर पे उनको मेलकाब करना जरूरी है उन्होंने कहा था कि अगर हिंदू बन गया पंजाब में मुख्यमंतरी तो पंजाब में आग लग जाएगी इस दिस सम प्री प्लैंड वे ओफ विलिफिकेशन आफ सिक्स आर यू ट्राइं जिस दिन इनका बयान आया उसी दिन उन्होंने कहा अकाल तक साब का वो बयान में समझता हूं सुरुनिम अक्षों में दिखा जाने वाड़ा है कि पंजाब के अंदर हिंदू सी कोना कोई माइने नहीं रखता सुनिया जी मैं आप से निवेदन करना चाहूंगा अकाल तक कोई छोटा मोटा जगह नहीं है इस टेंपोरल सीट ऑफ सिखिजम यहां पे माराजा रंजीस सिंग भी आके पेश हुएं अगर उनके हेड़ गरंत ही यह बात कहते हैं वहां के जत्यदार साब कहते हैं तो यह क आदमी पार्टी के उपर कि वो पंजाब का भला नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनके लीडर्शिप दिल्ली से चलाती है जिनको दिल्ली के बारे में घ्यान नहीं मुझे आम आदमी पार्टी का तो पूरा पता नहीं परंतु सोनिया जी पंजाब को यह इसका बेड़ा करक द है कि गुरु माराज ने जो मूल मंतर दिया था वो था मानस की जात्सवय को पहचान में सरबद्दा पला यूनिवर्सल ब्रदरोड कौन सी लेंगविज समझाओं मैं इनको अमभीका जी को कौन सी लेंगविज में यह बता पाएंगे जवाब दे पाएंगे और इनके जो बार बार इस बात पर जोर दे रहा हूं कि यह हमारी विचारदारा से जुड़ा हुआ मुद्दा है इसका परभाव सिर्फ पंजाब तक सीमित नहीं रहेगा यह तो आप मानके ले लिजिए कि जब तक इन लोगों से आप पिच्छा नहीं छुडाएंगे तब तक कम से कम कॉंग्रेस के पाव नहीं लग पाएंगे यह आप एक मेरी बविश्यवानी लिख लीजिए चाहे नोट कर लीजिए मेरी तरफ से परंतु यह मसला पंजाब तक सीमित नहीं रहेगा इस इक सेल्फ शोज फंडामेंटल प्राब्लम विच इस कॉंग्रेस इस फेसिंग आप अपने आपको आप पे इल्जाम लगते हैं कॉंग्रेस पारटी के उपर सूडो सेकलरिजम के कभी सॉफ्ट हिंदूत्व के और कभी इस किसम के बयान आ जाते हैं जिनको कुछ लोग कहेंगे मिजरिटेरियन एक्स्ट्रीम लिए बैठें आप इन बातों का आपके आप पड़ेगा वो मैं समझता हूँ आप इन सारे जो इल्जाम लगते हैं आप इनको तस्दीक कर रहे हैं यह लोग आपके पास मंच पे बैठें यू आर विटिंग ली और अन्विटिंग ली एंडोर्सिंग देर व्यू यह कौं मैंने मेरा गुना क्या था जब यह सब्सक्राइब कर रहे हैं आपके पास में तो आपको एक राय देने के लिए हूँ जो पंजाब की बावना आपके सामने रखना चाहता हूँ अगर इन लोगों को आज आप यह अपने साथ बिठाए बैठे हैं पंजाब में आप बूलजे यह पंजाब के बारे में इनको ना सिर्फ सिख ना सिर्फ हिंदू कलकी पंजाब का एक एक बच्चा इनको कोसेगा और इनको यह परनाम बुख्तने पड़ेंगे अंबिका जी को और इनके इन चेलों को जिन्हों नहीं आपे पंजाब कॉंगरिस बहुन में या उटल के कमरों में जाके या जे माकन जी को जाके जो का था इसका देना आपको देना पड़ेगा परन्तु आज अगर आप भी नहीं समझते पंजाब के लोगों ने आपको जो कुछ दिखाया है उसके बाद भी अगर नहीं समझे और आप आज भी जैसे मैं समझता हूँ इस पूर अटेंप्ट टू पोल्ट्रे कॉं ने का कि अगर हमने जाच पात और जाती की अदर पे वोट डालना है तो हम नकली बीजेपी को वोट क्यों डलें असली बीजेपी को क्यों डने और वही मस्दा आपके साथ चाहे आप जब सफ्ट हिंदुत्वा की बात करते हैं लोग कहेंगे अगर वोट ही धरम के नाम पर डालना तो बीजेपी को क्यों न डले ये नकली बीजेपी को क्यों डले और आप मेरे दूसरों में फरक क्या है इसका कौन जवाब देगा यह जवाब तो आपको डूमने पढ़ेंगे इसके लिए किसी सलाकार की जुरूरत नहीं पढ़ेगी इसके साथ ही पंजाब की जब मैं बात करूँगा मैं नहीं चाहता था कि मैं अपनी बात करूँ मैं यहा आपको आँखें दिखाके अरबार जाके कहते हैं समझोता हमसे करने का प्रयास करी हैं कांग्रेस द्यक्षा उन्होंने ना सिर्फ आपकी पद की गर्मा को ठेस लगाई बलकि कांग्रेस की सोच को भी ठेस लगाई मैं आज वी उस बात पर पहरा देता हूं परंतु मैं इस हैं आपके पास किते ही पूर या एक्टिंग कॉंगरिस पर दान सुबहों के रहे होंगे शायद आपको नहीं पता था यह क्राम का आज बहु हूं आप कहीं बदल गए होंगे आपकी तो जहां खड़ा था वहीं घड़ा, यह हमारी कमजोरी है, यह हमारी स्ट्रेंग्थ है, हम तो जहां हैं, वहीं घड़े, परन्तु जिन्हों ने, वो कहते हैं कि आपने समंद विचेद नहीं किया सुनील जाखड से, आपने दिल तोड़ा है, दिल भी तोड़ा तो तुने, सिलीके से ने तोड़ा, बेवफाई की भी कुछ अदाव होते हैं, नोटिस दे रहे हैं सुनील जाखड को, पचास साल तीन पेडियों का समंद है, मुझसे बात कर परंतुमा आज जबाब देने के लिए निया है, मैं जो बात देने का आप से कहने के लिए है हूँ, जिस क्या कहूं, मैं मजाक कहूं, या इसके वपर तरस आता है मुझे, मुझसे आपने मुझे नोटिस दिलाया, ऐसे वेक्ती से नोटिस दिलाया, और इस बात के लिए न नोटिस दिलाया कि मैंने आपकी सलाह कारा के खिलाफ आप शब्द बोलें चलो मैंने तो आपकी सलाह करा आमभी का जी खिलाफ जो कुछ बोला न बोला पर नोटिस इससे दिलाया आपने तारीक अनुवर्जी एक बड़े सुल्जे हुए परिपक्वनिता हैं उनका तो आपक एक विदेशी महिला हैं और विदेशी महिला अगर इंडियन नेशनल कॉंग्रेस की अद्यक्षा बनती हैं तो मैं उसे एक अदापी सेह नहीं कर सकता और यही तारिक अन्वर साथ संग्वा साथ और पवार साथ के जाके इन्होंने सरकार अपनी पार्टी बनाई थी आप वो कहता है नहीं आतोर हर शाख पर उलू बैठा है इन शेरी मती जी की मंभीका सोनी जी की बताओं मापको आप उन से हमें जिसके उपर मैंने इल्जाम लगाए मैं आपके माद्यम से सोनीया जी मैं आपको क्योंकि आप बड़े हैं आप अद्यक्षे हैं आपके माद्यम से एक स्पीकर के तौर पे मैं आपके मादम से कांगरेजिनों से बात कर रहा हूं कि जिस व्यक्ति पे मैंने अरोप लगाए हूं क्या वो मेरे खिलाफ अनुशाशन कमिटी में बैठ सकती है जज़बन के करते हैं वही कातिल वही शाहिद रवही मुंसिफ ठहरे यह खुदा मैं अपने कतल का दावा करूं किस पे मैं किसको जाके कहूं यह बात यह यह मेरे पर फैसला करेगी 1977 में कहां थी जब emergency के बाद सोनिया जी परचाया छोड़ गया था कांग्रेसियों का जो लोग थे इन किसम के जो वक्ती लोग थे these are fair weather friends, they are fair weather warriors, इंद्रा जी की चहती थी ये संजे जी के साथ ही मिलके काम करती थी इसलिए इंद्रा जी का इनके तरफ बड़ा मानसतकार था और उस मानसतकार का नतीजा इसी अंबिका सोनी जी ने ये दिया कि 1970 में जब उनको अपने साथियों की जुरूरत थी तो अंबिका जी सबसे पहले उस डूपते जहाँ से चलांग मार के गई थी जहाँ से डूपने वाड़ों को क्या कहते हैं मैं नहीं इच्छे करमें पढ़ूँगा और ना सिर्फ चलांग लगा के गई ना सिर्फ उन्होंने यहां से कांग्रेस उर्फ से चंदिगर से इलेक्शन लड़ा जिगरनाथ कोशल जी के खिलाफ कांग्रेस के परचासी के खिलाफ इन्होंने मेरट में जाके चुरासी में फिर महसिना को दूई जी बैटी होंगी मैंने देखा नहीं कर प्रोग्राम में उनको मैं अल्ला से यही दूआ करता हूं कि उनके सेथ कायम रहे वो यहां हों उनसे पूछिएगा कि इन अंबिका सोनी जी ने इंदिरा जी के खिलाफ क्या-क्या अबदर वाशा इस्तेमाल की थी आप बड़े दिल के नेता हैं राउल जी और आप बूल जाएंगे सोनीया जी हम नहीं बूलते हैं हम तो गांट बांद के बैटे हैं और ऐसे लोगों को बेनकाव करना पड़ेगा जब मैं यह बाते करना हूं जो मेरा यह किस्सा है दिस इस एक केस टडीन इटसेल्फ दे वे पंजाब इशू हैस बिन हैंडल फ्रम दे वेरी बिगने छोड़े सुनील को सुनील को उतारा गया जुलाई दो जारी किस के अंदर ये कह के कि सुनील जाकड मुख्यमंतरी कैप्टन नमरे इंदर सिंजी के साथ मिलके काम करता बहुत नजदी किया मिले हुए दोनों ने कांग्रेस परदान को बनाया गया और उसके बाद जुलाई 21 को ने कांग्रेस के परदान नवजो सिंग सिद्धू जी बनते हैं और उसके बाद छे महीने तक सारी AICC सारी कांग्रेस इसी बात को लगी रही कि पहले मुख्यमंतर पर किसी एक बात पर खड़ेंगा को एक स्टेंड है पार्टी का और यह जो डी स्टेबलाईज करने की प्रयास किया गया जिन को यह मैं जिनकी बात कर रहा हूं डिवाइन जस्टिस की रावत साथ की रावत साथ को बेजए इसलिए गया था कि अप्ता नमरेंदर सेंग वा विरोधी पार्टियां करती हैं आप तो यू आर दे पेरेंट पार्टी आप पंजाब में क्या डी स्टेबलाइज करवाना चाहती थे इसे कंट्रोल डी स्टेबलाइजेशन और इसका रिमिफिकेशन देखिए आज नोटिस आया कोई दिन पहले मेरे को नोटिस देन चाहिए में एक नोटिस नवजो सिंग सिद्धु जी को भी दिया गया मेरे मेरे बहुत से डिफरेंसेज हैं नवजो सिंग सिद्धु जी से परंतु मैं इन प्रिंसिपल बात करना चाहता हूं क्योंकि ये बातें आज के इस चिंतन शिवर में होनी चाहिए कि उनको किस बात के मैं मानी हैं बड़ी मैं बड़ा उनका रिस्पेक्ट करता हूं अशोग एलोजी का अशोग एलोजी आपकी सरकार को डी स्टेबलाइज क्या सुनील जाखड ने कर रखाए गया जो सुनील को नोटिस दिया गया है आपकी सरकार को निवजो सिंग सिदु ने डी था या नहीं था वो तो यह खुद जानते हैं क्योंकि एक एक बात का इनको ब्योरा दिया हुआ था मैं नहीं चाहता है था कि कॉंग्रेस की लड़ाई सड़कों बे उत्रे परन्तु यह इनका फैसला था सिर्मा थे मैंने मत्यों को कबूल किया सिर्मा थे कबूल किया परन्त तक कैम्प किये रखा, आपके सरकार के उपरी, इन्फोर्समेंट डिरेक्टरेट की रेड करवाई, वो तो आप अच्छे थे, कि पंजाब वाले से आलात आपके साथ नहीं बढ़े, आपके बांजे बतीजेगे, यहां 25-30 करोड रुपे नहीं मिले, तो आप बच गए, उन लोगों को नोटिस नहीं जाना चाहिए, उन लोगों को तो कारिशा द्यक्षा, मंतरना के लिए बुलाते हैं, तो क्या एक संदेश दे रहे हैं, एक मन बनाना पड़ेगा, क्योंकि अगर सुनील ने खता की है, और सुनील की वज़े से अगर पंजाब में सरकार नहीं बन और जैसे कि आपके इस अरीश बाइतू जी कह रहे हैं कि सुनील की वज़े से, सुनील के बयानों की वज़े से, आसपास वाड़ी स्टेट्स के अंदर भी कॉंग्रेस को नुक्सान हुआ है, तो पर सुनील को निकाला क्यों नहीं, मैं ये पूछना चाहता हूँ, अगर आ प्लूस ही नहीं है, मैं मर्यादा से बार नहीं जाना चाहता, परन्तू पहले इलजाम लगा करते थे कि कॉंग्रेस के अंदर, कॉंग्रेस के हर समय, हर स्रकार के अंदर एक कोट्री होती है, जिसे किचिन कैबिनिट कहलो या कोट्री उनको विश्वास पातर हैं, जो अपन का रूपदार्न कर चुके हैं, और मैं बड़ी गंबीरता से और बड़ी जुम्मेवर इसे कह रहा हूं, गिरो का शब्द मैंने इस्तिमाल किया है, यह जो बनाके बेजे जाते हैं, यहां पे हमारे इन चार्चिस बनाके बेजे जाते हैं, इतियास कवाया, पंजाव का, मै राजस्तान का या र्याना का तो बोल नी सकता, मैं पंजाब की बात करूँगा, जिनारतन दुएदी जी शायद आये हुए है, जिनारतन दुएदी से पहले, या बाद में, एक शकीला में साब को छोड़ दीजिए, चाहे वो चाड़क थे, चाहे वो आशा कुमारी जी थी, चाहे रावज जी थे, और चाहे हमारे अरिश बायत्तू जी थे, ये सारे के सारे एक ही आका के जाके पैरों में आता लगाते हैं, वो हमारे पंजाब की अंटी बैठी हैं वाँ पे, इन सारों को उनका वुर्द हस उनका जो हस था, उनके उनके उपर था, और इन लोगों इल्जाम बहुत लगें मैं दिंपा जी को मैंने कल बैठे देखा आपके बगल में बैठे तो सोनिया जी पीछली रो में आपके उन्होंने एक ब्यान दिया उन्होंने पूरे बाड़ मेर के माथ्य पे कलंक लगाया मैं समझता हूं उनको बाड़ मेर का नाम नहीं लेना यह था परंतु मुझे पता है कि वो नहीं बोलेंगे ना उनके खिलाफ कारवाई होगी क्योंकि मैं देखिए यहां बैठके रायत है नहीं बहुत असान है मैं समझता हूं कि पार्टी को चलाने के लिए बहुत सी आपकी मजबूरियां होती हैं मजबूरियां हैं भी चलान इतना जरूर चाहूंगा कि एक कमेटी दो बनाईजे कि क्या हुआ इस सो काल्ड इन चार्जिज एए एए सी सी इन चार्ज ऑफ पंजाब कॉंग्रेस हैं नॉट बिन लेस देन वो अमेरिकन एक वो एक फ्रेज बनी वे कार्पेट बैगर्स वो बेसिकली गलोरी फाइट ठ अग थे जोनों न अमेरिका में जाके जो उन दिनों में सिवल वार के बाद लूट खुसोड जो ही है इस किसम क्या यहां पंजाब के अंदर महौल रहा है इन लोगों को नोटिस ना दे कि आप नोटिस सुनील जाखड को दे रहे हो को इल्जाम तो बताओ सुनील जाखड क कांग्रेस की आंग फोड़ रहा है तो यह निन्ने तो आपको लेने पड़ेंगे सुनीया जी मेरे से राउल जी से मेरा यह निवेदन है क्यों हो सकता आने वाले उत्तरा दिकारी वही होंगे और वो चाहे मेरी किसी से बढ़े ना बढ़े मुझे लोग गल्थ कहेंगे कां शक्त अपोजीशन के लिए होना जरूरी है परंतु यह तब तक ही जरूरी है कि आप अपने अच्छे बुरे को पहचाने यह परशांद किशोर जी नहीं बता पाएंगे आपको कोई कोई आपो सुनील कानुगोलो है उसको वो नहीं बता पाएगा अगर आप लीडर है तो आपकी परक होनी चाहिए आप छोड़िये आप शायद I have always claimed that राउल गांदी जी एक बहुत बड़ी आइंसान है I still believe it चाहे आज मेरे फरक है चाहे जो भी है जो आज उठनी चाहिए थी सच के साथ में खड़ी होनी चाहिए नहीं हो इनकी मजबूर आउंगी परंतु इस वेरी फाइन मैं इस वेरी अपराइट और मैं अगर कॉंग्रेस के इतने साल लिप गया तो उसका बहुत बड़ा कारन राउल गंदी जी मैं आज मीं मानता हूं अगर और और कोई छोटे दिल का व्यक्तिवां बैठा तो उससे पहले ये तोड़ भी आज से पहले भी हो लेना था परंतु राउल जी आपको भी आज कल एरक्राफ्ट के अंदर ये सुखोई और वहां पर लड़ाई चल रही है उनके अंदर एवरी एरक्राफ्ट इवन टैंक्स के अंदर भी एक होता है आई एफ एफ कॉल आइडन्टिफिकेशन आफ फ्रें मैंसे मेरे पर नोटिस की मिसाइल दाग दी मेरा क्या बिगाड़ देंगे आप पर आपने अगर पार्टी चलानी है तो यह आपको फैसले लेने पड़ेंगे यह कमान अपने हाथ में लेनी पड़ेगी ऐसे चापलूस लोगों से बेगहरत लोग हैं मैंने वहां पर एक उनके लिए बहुत बड़ी बात है परंतो इन चापलूस और बेगहरत लोगों को बीच में रहके मैं समझता हूँ हमारी जो कांगरस की नितरत्व है वो गहरत बंद लोगों से बात करना और उनके सलीके को बूल गए हैं परंतो यह आपको मुबारक हो यह चापलूस आपक जटो मभारक हो एक आखरी बात करणा चाहूंगा फैसला लीजिए फैसले आपने लिये हैं अच्छे लिये बूरे लिये समय बताएगाब फैसले तो लिये हैं और मेरे फैसले के अंदर जो बात में खास्तौर पर आखिर मैं आपसे लिए चाहता हूं सुनील वार्थ कैस from notification to your recommendation of the disciplinary committee till the time you have finally asked Sunil to be removed from all positions. It shows what is basically ailing Congress Party. आप अब भी फैसला नहीं ले पाए. ये क्या फैसला था? सुनील से पद ले लिये. क्या पद ले लिये? सुनील के पास कौन से पद थे जो आपने ले लिये? It is because आज भी either you lack conviction or you have doubt whether these allegations are true or not पर मिसाइल तो छोड़ दिये विया तो वापस नहीं आएगी. आपने तो मिसाइल दाग दी. सुनील का तो आपने कर दिया कुंडा. सुनील, एक सुनील की गैरत, सुनील का honor उसके लिए बहुत बड़ी बाद है. और जिस दिन आपने नोटे वे दिया, मेरे तो आपसे उसी दिन संबन्द विचेद हो गया. परंतु पचास साल आड़े आते हैं बीच में. इसलिए मैं आपसे समोधित हूँ कि एक हमान अपने हाथ में लीजिए. दोस्तर दुश्मन को पहचानिए, और दोस्तर दुश्मन नहीं पहचान सकते, कम से कम एसेट और लायबिल्टी तो पहचान लीजिए. एसेट कौन है रलायबिल्टी कौन है? यह लोग आपको कहेंगे कि पंजाब में हमने एक नेशनल एसेट क्रियाट किया, अगर वो एसेट है, तो उस एसेट को क्यों नहीं पंजाब कोंगर इसका परदान बनाया? क्यों नहीं उसको यूपी में लेगे गए, हमारे यहां तो 17 फरवरी को पंजाब के अंदर election campaign खतम हो गया था, अगर आपने वाके जातपात के नाम पे वोट मांगने का ठान ही लिया था पंजाब में, तो यूपी में क्यों नहीं लेके गए मायवती जी को काउंटर कराने के लिए, यह already has become an embarrassment, यह फैसले आपको लेने होगे, और उसके लिए मैं आपका ध्यान, रहुल जी, लेके जाना चाहूंगा, पानी पत की पहली लड़ाई, बाबर की तरफ, बाबर ने पहली धवा थी देखे, जब वो पानी पत आया, और एक हाथी को मगवा के उसमें सु बैठा जब बाबर, तो उसने बैठ के अपने सभा सेनापती से का इसके चानवर की लगाम मुझे थमाओ, तो उन्हों नहीं का जनाब, हाथी की लगाम नहीं होती, उसका सवाल था, मिश्चित तोर से, कि तो फिर यह चलाऊंगा कैसे, कहते जी, इसकी जो लगाम है, जो इ तो बाबर ने तब कहा था कि इसको आठी को बिठा और मेरे को निचे उतारो, तो उन्हों नहीं का क्या बात होगी माराज, तो उन्हों नहीं का मैं उस चीज की सवारी कभी नहीं करूँगा, जिस चीज की लगाम, जिस जानवर की लगाम मेरे आत में ना हो, जिस संस्ता की कमान सामी है और इन पिछलोगों को उपर छोड़के कॉंग्रेस पार्टी को अगर जिंदा रखना हैं तो यह लगाम अपने आत में लीजिए वरना इस किसम के जो चिंतन शिवर हैं इसी प्रशांत किशोर ने आपको का था यूपी में आपको लेके गए थे कंपेन का नाम था खाट पे चर्चा आज कॉंग्रेस पार्टी खटिया पर नजर आ रही है अगर आज समय रहते नहीं समले वक्त की फिकर करना दा के आमत आने वाली है तेरा जिकर भी ना होगा दास्तानों में तो इसलिए शुब कामनाओं के साथ चाहे आज मैं समझता हूं कि this is my parting gift, my last words spoken to the congressman, but मैं इस विश्वास के साथ कह रहा हूं कि कोई न कोई मैं आज बडास निकालने के लिए नहीं, आप में कमिया निकालने के लिए नहीं, उन बातों को जागर की है, जिनके उपर चिंतन भी नहीं चिंता करने का विशह है, आज आपका भी इम्तियान है और वो जो साड़े चार सो सो काल्ड सीनियर लीडर्शिप बैठी है, आज मैं देखना चाहूंगा कि कितने लोग खड़े होके सचाही पे पहरा देते हैं, कितने लोग खड़े होके कहेंगे कि वो पांच-चार जो पंजाब वाड़े आयों हैं, जिन्होंने आग लगाने क फिर से मैंने पहले भी जिस दिन नोटिस आया था, उस दिन आता गुड़ लग तो कॉंगरेस पार्टी, और तोड़े आगेन से गुड़ लग और गुड़ बाई कॉंगरेस, जैहन।